नमस्कार मेरे दोस्तों, और आज के मैच की अगर बात करें कि कौन किस पर भारी है ना, आज के मैच प्रीव्यू की बात करें तो आज का मैच बड़ा जबरदस्त मैच है, एकदम फाड़ू फाड़ू मैच, क्योंकि hardik pandya के लिए यह बदले का मुकाबला है बॉस। hardik pandya पूरे डाउन एंड आउट दिखे, लेकिन अगर आज के इस मैच में घर में घुसकर मार पाए विरोधी को तो उनका लोहा माना जाएगा और वर्ल्ड कप से पहले एक अच्छे कॉन्फिडेंस के साथ वो तैयार भी हो जाएंगे मेंटली, क्योंकि जिस टीम के साथ ये मुकाबला है उन्होंने Mumbai Indians के घर में घुसकर उनको बुरी तरीके से पटका था। और आज जो मुकाबला है वो है उनके विरोधी टीम से जो उनको ये हरा चुकी है, यानी कि बदले का मैच है ये। और ये मुकाबला है ईडन गार्डन्स में कोलकाता नाइट राइडर्स के खिलाफ, जिसका नारा है करबो लड़बो जीतबो रे, करबो लड़बो जीतबो रे। और अगर आज कोलकाता नाइट राइडर्स जीत गई ना तो वो क्वालिफाई करने वाली IPL सीजन 17 के प्लेऑफ के लिए पहली टीम बन जाएगी। जी हां, कोलकाता नाइट राइडर्स जीत गई तो प्लेऑफ्स के लिए क्वालिफाई। तो चलिए शुरू करें, कौन किस पर भारी। यस ऑफ कोर्स, तो केकेआर और Mumbai Indians आज ईडन गार्डन्स में मुकाबला। दोनों टीम्स की अगर बात करें, जब सर से सर टकराया तो क्या हुआ? सर से सर टकराया तो ये हुआ कि 33 बार कुल इन्होंने आपस में मैचेस खेले हैं। केकेआर ने जीते हैं 10, सिर्फ 10, जी हां बस, और Mumbai Indians ने जीते हैं 23। तो ये तो एक तरफा है अगर इनके इतिहास की तरफ जाए, लेकिन मौजूदा समय जो है वो बदल चुका है, वक्त बदल चुका है। क्योंकि अगर बात करें केकेआर और Mumbai Indians के पिछले मुकाबले की, जो कि वानखेड़े में 3 मई को खेला गया था 2024, केकेआर ने मुकाबला 24 रन से जीता था। जी हां, वानखेड़े में, सुन लो, वानखेड़े में Mumbai Indians के घर में, तो हार्दिक को बदला लेना है। और अगर बात करें इन दोनों टीम्स के पिछले मैच की, तो इन्होंने अपने पिछले मैचेस जीते हैं, तो दोनों टीमों के पास जीत का मोमेंटम है इस मैच में आने से पहले। अब बात करते हैं ईडन गार्डन्स में मैदान के रिकॉर्ड्स की। थोड़ी सी एक थोड़ा सा स्निपेट आपको दे दूं कि कुल 92 मैचेस हुए हैं, 92, जिसमें से पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते हैं 37 और बाद में बल्लेबाजी करने वाली टीम ने जीते हैं 55। जी हां, मैच 55 दिल बचपन। और यहां का औसत स्कोर जो है पहली पारी में बल्लेबाजी करते हुए करीब 167 का है, 167। अब चलते हैं किसकी क्या ताकत है और किसकी क्या कमजोरी है। शुरुआत करते हैं मेहमान टीम के साथ, और मेहमान टीम यानी कि Mumbai Indians की ताकत की बात करें तो सूर्य कुमार यादव ताकत बनकर उभरे। आपको मालूम है कि 200 के स्ट्राइक रेट से उन्होंने शतक भी लगाया, तो जबरदस्त बल्लेबाजी कर रहे हैं। बुमराह की गेंदबाजी लगातार ताकत है उनके लिए, और इसके अलावा पीयूष चावला, जो स्पिन अटैक उनका बहुत कमजोर दिख रहा था पिछले मैच में, पीयूष चावला ने शानदार गेंदबाजी की और एक कहीं ना कहीं एक राहत की सांस ली होगी Mumbai Indians के मैनेजमेंट ने कि स्पिन अटैक अब इतना कमजोर नहीं दिख रहा है, क्योंकि पीयूष लाजवाब ब्यूटीफुल बॉलिंग कर रहे हैं। कमजोरी की बात करें, rohit sharma फिर से डाउन एंड आउट नजर आ रहे हैं। अच्छी शुरुआत के बाद लग रहा है कि जैसे थकान हो गई है, फिजिकल फटीगनेस उनकी दिख रही है। और इसके अलावा ईशान, हार्दिक, नमन धीर बल्ले से बिल्कुल कमजोर नजर आ रहे हैं। बड़ी कमजोरी है भाई, पूरी की पूरी ऑलमोस्ट ओपन और मिडिल ऑर्डर बैटिंग है। और इसके अलावा ओवरऑल गेंदबाजी के संतुलन की अगर बात करें, तेज गेंदबाजी और स्पिन अटैक की, तो संतुलन Mumbai Indians का बिगड़ा हुआ है। और अब बात करते हैं मेजबान कॉर्बो लड़बो जीतबो रे की ताकत की। फिल सॉल्ट, sunil narine जबरदस्त ताकत, और मिचेल स्टार्क गेंद से अब ताकत बन गए हैं, 25 करोड़ का खिलाड़ी है भाई ये। और हर्षित राणा और वरुण चक्रवर्ती, हर्षित की तेज गेंदबाजी, मीडियम पेस बॉलिंग और वरुण चक्रवर्ती की फिरकी, सबकी फिरकी ले रहे हैं भाई साहब वो। और इसके अलावा सुनील नारायण भी नारायण नारायण करते हैं जब वो चाहे गेंदबाजी कर रहे हो चाहे वो बैटिंग कर रहे हो, तो ये इनकी ताकत है। केकेआर की कमजोरी श्रेयस अय्यर पूरी तरीके से फ्लॉप, और रिंकू सिंह का इतना खराब इस्तेमाल इस सीजन में श्रेयस अय्यर ने किया है कि उनको ये दोष दिया जाना चाहिए कि कैसी कप्तानी कर रहे हो। मतलब रिंकू सिंह को बर्बाद कर दिया इस सीजन में, उनका कॉन्फिडेंस ही तोड़ दिया। और रिंकू सिंह को अब मुझे जो है कमजोरी में डालना पड़ रहा है केकेआर की। जितनी बैटिंग करा लो रन बन जाए तो अच्छा है, क्योंकि मुझे लगता है कि वर्ल्ड कप टीम में इनकी वापसी हो सकती है किसी के इंजरी होने पे। और इसके अलावा andre russel किसी को मसल नहीं पा रहे हैं, तो कमजोरी दिख रही है। तो चलिए अब दोनों टीम्स के संभावित 11 की बात करते हैं। पहले मेहमान, और मेहमान नवाजी बड़ी जबरदस्त है मेरे अंदर भी। Mumbai Indians की जो संभावित 11 है वो कुछ इस तरीके से दिख रही है। ईशान किशन, rohit sharma, नमन धीर, सूर्य कुमार यादव, तिलक वर्मा, hardik pandya, टिम डेविड, अंशुल कंबोज, जी हाँ थोड़ा सा अननोन नेम है, अनकैप, पीयूष चावला, jasprit bumrah और नुवान तुषार। और केकेआर की बात करते हैं, केकेआर की संभावित 11 है Phil Salt, Sunil Narine, Angkrish Raghuvanshi, Andre Russell, Rinku Singh, Shreyas Iyer, Ramandeep Singh, Venkatesh Iyer, Harshit Rana, Mitchell Starc, Varun Chakravarthy. तो चलिए लास्ट में हम देखते हैं कौन किस पर भारी का मीटर। तो कौन किस पर भारी का मीटर में मुझे लग रहा है कि कोलकाता नाइट राइडर्स भारी लग रही है इस मीटर में, प्री मैच फेवरेट लग रही है 60-40 इन फेवर ऑफ करबो लड़बो जीतबो रे, करबो लड़बो जीतबो रे, केकेआर फेवरेट 60-40। और अगर आज केकेआर जीत जाती है तो वो IPL सीजन 17 की पहली टीम बन जाएगी प्लेऑफ्स के लिए क्वालिफाई करने वाली। Enjoy the match.